लॉकडाउन के बाद फूलों और सब्जियों की खेती करने वाले किसानों पर दोहरी मार पड़ रही है। ऐसे में अब किसान खराब हो रही अपनी फसलों को लोगों को लुटा रहे हैं। सबसे ज़्यादा नुकसान फूलों की खेती करने वाले किसानों को हो रहा है। मंदिर मस्जिद बंद है, भगवान को फूलों का श्रृंगार तक नहीं किया जा रहा। शादियों का सीजन में जहां फूलों की खपत सबसे अधिक होती है, वहां अब एक फूल भी कोई खरीदने को तैयार नहीं है। लॉकडाउन के बाद से फूल मंडियां बंद है, खेतों में फूल खराब हो चुके हैं। किसान अब इन्हें रोडियों में फेंक रहे हैं और मेहनत से उगाई फूलों की खेती को जमींदोज कर रहे हैं। मंदसौर के किसान भारत और मनोहर ने करीब सात बीघा खेत में गुलाब, मोगरा और गेंदे के फूल की खेती कर रखी थी। बीते सालों से इस खेती से लाखों की आमदनी होती थी, लेकिन इस बार पूरा नुकसान ही झेलना पड़ा। ऐसी ही हालत हरी सब्जियों की भी हो गई। ग्राम धमनार के किसान परमानंद और प्रदीप धाकड़ ने अपने खेत से भिंडी और खीरा ककड़ी की फसल को गांव के लोगों को तोड़ने एक आग्रह किया तो सैकड़ों लोगों ने अपने ज़रूरत के हिसाब से सब्जियां तोड़कर ले गए। इसके बाद किसानों ने इन्हें ट्रैक्टर से इस खेती की हकाई कर जमींदोज कर दिया। किसानों का कहना है कि मंडियां बंद है, कोई सब्जी या फूल खरीदने तक नहीं आ रहा। ऊपर से प्रशासन के सख्त आदेश और दर दर भटकने के बाद विक्रय की अनुमति मिली भी जाए तो रास्ते में तैनात पुलिसकर्मी परेशान करते हैं। इससे बढ़िया यही है कि इस खेती को ही नष्ट कर दिया जाए। मंदसौर के ग्राम धमनार में जहां किसानों ने अपनी सब्जियां लोगों को लुटा दी, तो फतेहगढ़ और पिपलियामंडी में किसानों ने अपनी फूलों पर ट्रैक्टर चला दिया। खास बात यह है कि फूल और सब्जियों की खेती पर ना तो सरकार कोई राहत प्रदान कर रही है, ना ही यहाँ बीमा या कोई मुआवजा मिलता है। मंदसौर से ललित शंकर धाकड़ की रिपोर्ट।
किसानों की।
मेरी जो तीन तरह की मेरे फसल है, तीन तरह की गेंदा और गुलाब और मोगरा। मोगरा करीब मेरे मेरे पास जो है आधे बीघे से एक बीघे करीब जगह में है और गेंदा जो है करीब दो बीघे में है और एक गुलाब एक बीघे में है। तो करीब ये तीनों मिला के जो है काफ़ी भारी मात्रा में नुकसान हुआ, क्योंकि जो है लॉकडाउन की वजह से ये कोई भी शादी ब्याह फंक्शन और मंदिर मस्जिद सारे जो है सभी तरह से जो है बंद पड़े हैं और इससे काफ़ी लंबा नुकसान हुआ है, कम से कम चार पाँच लाख को मेरे को नुकसान हुआ है। और ये जो है अभी स्थिति बहुत ही गंभीर है, क्योंकि कारण क्या है कि अभी जो है फूल पूरी तरह से नष्ट हो चुके हैं और अब ये मेन जो सीजन थी शादी ब्याह की ये भी समाप्त हो गई है और ये फूल जो है हमें जो है मतलब काफ़ी मात्रा में नुकसान गया है, क्योंकि ये इनको हमें नष्ट ही करना पड़ेगा। करीब करीब जो है हमका डेली की सेलिंग होती थी दो तीन हज़ार रुपये की डेली की सेलिंग होती थी। और ये मोगरा जो है इसमें जो है कोई भी आ, कोई फंक्शन आता था, शादी ब्याह वगैरह होता था, तो इसके कम से कम पाँच पाँच हज़ार रुपये रोज आते थे।
हम्म, अब वो सारा नुकसान चला गया।
वो सारा नुकसान चला गया और इनको जो है सकवाना पड़ेगा, ये तो अब कोई मतलब नहीं आ रहा है इनका, क्योंकि मेन सीजन ये ख़त्म हो गई है।
कि
ये तो ठीक है, अब ये तो अच्छा ही हो रहा है कि जो है आ, आ, जो है देश के प्रधानमंत्री narendra modi जी जो है बढ़िया ही कर रहे हैं कि अच्छा समय पे लॉकडाउन करा है, नुकसान तो फिर भी भरपाई हो जाएगी, लेकिन जो है ये जो महामारी ज़्यादा मात्रा में नहीं फैले इसलिए लॉकडाउन भी ज़रूरी था। लेकिन हम फिर भी शासन से उम्मीद रखते हैं कि सरकार से कहीं ना कहीं अगर इसका भी कहीं कहीं मुआवजा वगैरह मिलता है या इसका जो कहीं कोई पैकेज वगैरह कुछ अगर देती है सरकार या किसी पर किसी रूप में अगर ये नष्ट होते हैं ना इसकी कोई आर्थिक सहायता भी प्रदान करती है तो हमें उम्मीद है कि वो भी जो है हमें सहायता मिले।
ठीक।
हम प्रदीप है, मैं मंदसौर ज़िले के गाँव धमनार से हूँ और इस लॉकडाउन की वजह से हमारे जो हमने फसल बोई है, ये ककड़ी लगाई है हमने ढाई दो, डेढ़ दो ढाई बीघे की। इसमें हमको लागत का और सबका पैसा मिला के पैंतीस हज़ार रुपये हुए हैं। इससे ज़्यादा भी हुए हैं इनके हमारे मंडी वगैरह नहीं चल पाने के कारण ये सब फसल हमको तोड़ के नष्ट कर रहे हैं, इनको फेंक रहे हैं, बिक नहीं रही है हमारी मंडी में और इनको मैं का उपाड़ के वापस इसको हकाई जुताई करके इसको नष्ट, इसको हमसे इसको बोने में और लगाने में, सिंचाई करने में हमारी मेहनत गई है। इसमें कम से कम पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये का हमको घाटा गया है। हम इसको बेचते तो कम से कम हमें अस्सी नब्बे हज़ार या इससे भी ज़्यादा का मुनाफा हो सकता था, जो कि अब हमारा नष्ट हो रहा है सब, हमको तोड़ के इन सबको फेंकना पड़ रहा है लॉकडाउन की वजह से।
नहीं आगे।
सब मेरे पास दो तीन वैरायटी है फूलों की, कुछ मोगरा है, कुछ नौरंग है, गुलाब है। तो दो तीन बीघे में नौरंग के आसपास है और कुछ गुलाब लगा रखी है हमने। तो शुरू से स्टार्टिंग से जब से लॉकडाउन हुआ, जब से मंडी जाने रहे फूल, मस्जिद वगैरह मंदिर वगैरह सब बंद रखे हुए हैं, मंडी बंद है और प्रशासन इसके ऊपर फूलों वाला को कोई मुआवजा वगैरह, इसका कोई बीमा वगैरह होता नहीं है। और हमारी खेती है दो साल की जो भी मेहनत थी इसमें वो सारी विफल हो गई है। और अब इसके अलावा इसमें रोटर करने के अलावा और कुछ नहीं बचा है, उखाड़ना लगभग इनका दो हज़ार ढाई हज़ार दो हज़ार ढाई हज़ार पर डे का होता था इनका कलेक्शन।
उखाड़ना पड़ेगी डेली।
डेली जा रहे हैं और जब से लॉकडाउन हुआ जब से तो कुछ गया नहीं माल, सब सूख ही रहा है ये अब। और तोड़ तोड़ के कुछ डाल भी रहे हैं, फेंक रहे हैं, तो पौधे भी खराब हो रहे हैं और जो तोड़ने की मेहनत मजदूरी लग रही है वो हमारी लग रही है, उसका भी पैसा आना नहीं है कुछ भी।
रोज़गार छीन है।
हाँ, पाँच सात मजदूर डेली, ये गुलाब तोड़ना नौरंग तोड़ना डेली पाँच सात मजदूर डेली आ रहे थे, उनका भी वो भी बेरोजगार है क्योंकि हम बुला नहीं रहे, अब जा ही नहीं रहे मंडी तो बुलाएंगे नहीं। सर स्थिति सुधार आएगी उसके बाद क्या है सर, फसल तो पूरी खराब हो गई, पौधे खत्म हो गए। इसका अगर हो भी जाए लॉकडाउन खुल भी जाएगा तो हमारी फसल तो खत्म हो गई, सूख गया, अब तो कुछ आना नहीं इस पर।
चाहिए मुआवजा वगैरह।
हम तो उम्मीद रखते हैं सरकार से कि होना चाहिए कुछ मुआवजा फूलों वाले को, क्योंकि हर फसल के लिए सरकार मुआवजा बीमा वगैरह देती है, तो कुछ फूलों वालों के बारे में भी सोचना चाहिए सरकार को।